दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि आपके फ़ोन का, कंप्यूटर का और लैपटॉप का जो कीबोर्ड होता है वो Q W E R T से शुरू क्यों होता है? भला abcd से शुरू क्यों नहीं होता, जो कि हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं? तो मैं बताता हूँ दोस्तों, ऐसा इसलिए क्योंकि पहले के ज़माने में जो कीबोर्ड्स चलते थे वो abcd से ही स्टार्ट होते थे, लेकिन वो कीबोर्ड काफ़ी सिंपल होते थे और वो इतने अच्छे नहीं होते थे। तो लोग जब उसमें तेज़ तेज़ टाइप करते थे तो इससे वो कीबोर्ड ख़राब हो जाता था काफ़ी जल्दी और उसकी बटन्स भी टूट जाती थी। तो लोगों ने सोचा कि कीबोर्ड को कुछ अलग तरीके से अरेंज कर दिया जाए। तो उन लोगों ने कीबोर्ड को randomly Q W E R T से अरेंज कर दिया और फिर ये ट्रेंड चल गया, जिस वजह से जो कि अभी तक चला आ रहा है।
share and comment ज़रूर करना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe भी कर लेना। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे instagram पेज को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाके फॉलो कर लीजिए।